कर्मचारी चयन आयोग का ये भवन है, जो नया भवन, अपना भवन हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को कब तक मिल सकता है, क्या संभावनाएं हैं?
धरनी जी, आपने हमारे जो दुख तीरग है ना उस पर हाथ रख दिया। हमारे पास स्टाफ जितना है लगभग अभी 300 लोग स्टाफ है और यहाँ पर बैठने की भी पूरी व्यवस्था नहीं है। हमने कई बार सरकार से मांग की है कि हमारा एक इंडिविजुअल भवन होना चाहिए और सरकार ने हमारी मांग को स्वीकार कर लिया है। और जो हुड्डा के प्रशासनिक अधिकारी हैं और यहाँ के डीसी हैं पंचकूला के, उनको जगह निश्चित करने के लिए कहा था कि एक कोई जगह भूखंड देखें, तो शायद उन्होंने IT park के पास सेक्टर तेईस पंचकूला में एक एकड़ ज़मीन जो है वो हमारे लिए चिन्हित की है। अभी तो वो ये कह रहे हैं कि HSSC का ऑफिस वहाँ बनाएंगे, शायद एचपीएससी और HSSC की दोनों बिल्डिंग वहीं भविष्य में ले जाने की योजना है।
खत्री साहब, जिस प्रकार से जो सीईटी का रिजल्ट था, बच्चों को भी इंतजार थी, एक सरकार का भी ड्रीम प्रोजेक्ट था, पेपर लेना ही चुनौती था पहले तो, पेपर भी हुए, रिजल्ट भी आ गया। इस रिजल्ट की रेशो क्या रही और आप कितने सेटिस्फाइड हैं सारी चीज़ों से?
इस पूरे रिजल्ट से मैं पूरी तरह से सेटिस्फाई हूँ। अगर कोई बच्चा कोई किसी तरह की उसकी कंप्लेंट है तो हमने कल लगभग 100 कैंडिडेट की कंप्लेंट्स का अवलोकन किया, तो कहीं ना कहीं कैंडिडेट की तरफ से ही अधूरी जानकारी थी, तो इसलिए कुछ प्रॉब्लम्स हैं। कोई आधार कार्ड को लेके, पीपीपी को लेके, या उसने क्लेम कुछ किया, नंबर कुछ मिल गए, क्योंकि ये प्रोसीजर 2-3 साल से शुरू था और स्टेटस जो है वो बाद में चेंज होता रहा। बच्चे को भी पता नहीं लगा कि मेरे घर में नौकरी आ गई, पर मुझे नॉन जॉब के नंबर मिल गए, पर जब उसने भरा था उसके घर में नौकरी नहीं थी। जैसा कि आपने सिनेरियो पूछा तो ग्यारह लाख बाईस हज़ार दो सौ बत्तीस जो कैंडिडेट थे उन्होंने अप्लाई किया था और सात लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ बहत्तर लोग परीक्षा में बैठे थे, जिनमें से मेल कैंडिडेट चार लाख सतहत्तर हज़ार नौ सौ छब्बीस थे और फीमेल दो लाख पचानवे हज़ार छः सौ सत्ताईस थे। जो ट्रांसजेंडर जिनको हम बोलते हैं वो 19 कैंडिडेट थे और टोटल कैंडिडेट जो क्वालिफाई किए हैं रिजर्व कैटेगरी और जनरल के वो तीन लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बासठ संख्या है, जिनमें मेल दो लाख पच्चीस हज़ार पाँच और फीमेल एक लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन और जो ट्रांसजेंडर हैं वो छः लोग क्वालिफाई हुए हैं। इस तरह से तीन लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बासठ लोग कुल क्वालिफाई हुए हैं और जिन्होंने परीक्षा दी थी ऐसे चार लाख सोलह हज़ार दस कैंडिडेट जो हैं वो डिसक्वालीफाई हुए हैं, जो पचास परसेंट और चालीस परसेंट की रेशो को अचीव नहीं कर पाए।
खत्री साहब, जो ये चयन प्रक्रिया अपनाई गई, रिटर्न टेस्ट था, सारा कुछ था, इसमें पारदर्शिता का भी दावा किया जा रहा है। अब कितनी पोस्टें हैं, इनको कब तक भरा जाएगा और इसमें कितने बच्चों को इनमें से बुलाया जाएगा पोस्टों के अगेंस्ट?
अभी हमारे पास सरकार की तरफ से जो सी क्लास के लिए हैं वो तीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर पोस्टें जो हैं वो आई हुई हैं। इसमें टीजीटी की अलग से साढ़े सात हज़ार हैं और पुलिस की लगभग छः हज़ार पोस्टें आई हैं। टीजीटी तो अलग है, स्टेट के आधार पे होगी, पुलिस सीईटी से ही होगा। इस तरह से हमारे पास सी क्लास के लिए अभी तक लगभग बयालीस हज़ार पोस्टों की डिमांड है, जो रिक्विजिशन है वो सरकार की तरफ से आ, आ चुकी है और अगले पंद्रह दिन में हम इन बयालीस हज़ार पोस्टों का विज्ञापन करने जा रहे हैं।
खत्री साहब, अभी तो जो रिजल्ट आया उसमें बहुत त्रुटियां हैं। किसी बच्चे को पाँच अंक नहीं मिलने चाहिए थे, मिल गए, किसी को मिलने चाहिए थे, नहीं मिल पाए, और कईयों की और कई शिकायतें इस तरह की बहुत ज़्यादा जनरल तौर पर देखी जा रही हैं जो बच्चे बता रहे हैं।
कल ही हमने एक नोटिस निकाला है अपनी वेबसाइट पे और हमने बच्चों को कहा है कि पंद्रह दिन का टाइम दिया है कि अगर कोई आपको त्रुटि लगती है तो आप उसको सुधार सकते हैं, हम अपने लेवल पे उसको सुधारेंगे। और हमने बच्चों को पंद्रह दिन का टाइम दिया है। त्रुटियां कुछ बच्चों को क्लेम के आधार पे हैं, क्योंकि प्रोसीजर दो तीन साल से चल रहा है तो स्टेटस चेंज हो रहा है। और कुछ पीपीपी से हमने अपने नोटिस में ही कहा था कि हम सारी चीज़ें आपकी पीपी से वेरीफाई करेंगे। तो जैसे किसी बच्चे ने क्लेम किया कि मेरे घर में नौकरी नहीं है और उसके घर में नौकरी वाकई नहीं है, तो हमने तो एक सरकार की तरफ से जो नोटिफिकेशन है कि जो नॉन जॉब के नंबर हैं वो केवल उन लोगों को मिलेंगे जिनकी वार्षिक आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है। तो बच्चे ने तो क्लेम कर दिया कि मेरे घर में नौकरी नहीं है, मगर एक सरकार की तरफ से कैप भी तो लगा हुआ है ना कि नॉन जॉब के नंबर सिर्फ उसको मिलेंगे जिसकी वार्षिक इनकम एक लाख अस्सी हज़ार से कम है। कोई बच्चा है, उसने कहा कि मेरे घर में तो नौकरी है, फिर भी आपने मेरे को पाँच नंबर दे दिए। जब उसने फार्म भरा था उस टाइम उसे घर में शायद नौकरी नहीं थी और उसने क्लेम किया, क्लेम किया और उस क्लेम को हमने एज इट इज़ मान लिया। अब सारी चीज़ें वेरिफिकेशन पे जा रही हैं, जिसकी कोई त्रुटि है उसको हम ठीक करेंगे, चाहे हमारे लेवल पे हो ही चाहे कैंडिडेट के लेवल पे हो।
खत्री साहब, मैं आपकी बात से इससे सहमत नहीं हूँ कि बच्चे ने जब फार्म भरा, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। एक सगे भाई बहन है, उन्होंने भरा, बहन को तो पाँच नंबर नहीं मिले, भाई के पाँच नंबर जोड़ दिए गए, जबकि उस परिवार में सरकारी नौकरी है। तो ये त्रुटि तो कहीं ना कहीं आपके ऑफिस के एंड पे भी रही है या एजेंसी जो इन्वॉल्व है उसके एंड पे भी रही है।
हो सकता है वो कहीं पीपीपी के लेवल पे भी हो, पीपीपी में अपडेट ना हो ये चीज़, और हमने सिर्फ पीपीपी को ही आधार मानना है, वहाँ शायद अपडेट ना हो।
पीपीपी में भी ये चीज़ ऐड है। ये पर्टिकुलर केस को मैं जानता हूँ, इसलिए मैंने आपसे बताना चाहता हूँ कि आपके कहीं ना कहीं त्रुटियाँ आपके विभागीय भी हैं।
नहीं नहीं, अगर अगर आप हमारे पास जो उसने एप्लीकेशन फॉर्म भरा और जो उसको अब स्कोर कार्ड मिला और पीपीपी, अगर ये तीनों चीज़ें लेके आप आ जाएं, हम दूध का दूध पानी का पानी कर देंगे कि किस लेवल पे त्रुटि है। ऐसा नहीं है, कहीं ना कहीं तीनों स्टेजों पे कहीं ना कहीं एक स्टेज पे त्रुटि है, इसलिए ऐसा हुआ है, वरना नहीं होता ऐसा।
खत्री साहब, सीईटी को क्वालिफाइंग बनाने के लिए क्या विचार चल रहा है? क्या सरकार को कोई लेटर लिखी है आपने?
नहीं, हम सरकार के नियमों को फॉलो करते हैं और जो सीईटी का ड्राफ्ट है वो सरकार ने तैयार किया है, मंत्रिमंडल में पास हुआ है। इसमें किसी तरह का जो बदलाव है करना नहीं करना ये सरकार के लेवल पे है। अभी तक तो जो सरकार की हमारे पास इंस्ट्रक्शंस हैं हम तो फॉलो करने के लिए बाध्य हैं एक तरह से उसको।
सीईटी को लेकर मामला हाई कोर्ट में भी है, पिछले डेट पर जो है बताया जा रहा है, सुना है, कितना ऑथेंटिक है ये तो आप कंफर्म करेंगे कि आपके तरफ से या सरकार की तरफ से कोई व्यक्ति पेश नहीं हुआ, अधिवक्ता पेश नहीं हुआ। अब जो अगली डेट फरवरी में है उसके लिए क्या विचार है?
देखिए, इसमें सरकार पार्टी है ना कि HSSSC, क्योंकि जो सीटी का ड्राफ्ट है, नोटिफिकेशन है, वो मुख्य सचिव की तरफ से जारी हुआ है। हमारे हमको ना इसके में कोई जवाब देना, जो जवाब देगी कोर्ट में जाके, जो रिप्लाई है वो सरकार की तरफ से होगा, ना कि HSSC की तरफ से।
जो ग्रुप सी के अब पोस्टें आप बता रहे हैं, चार गुना ज़्यादा बच्चों को बुलाया जाएगा या क्या फार्मूला अडॉप्ट किया जाएगा?
अभी तो हम पोस्ट के गेट सबसे अप्लाई करेंगे जो भी क्वालिफाई हुए हैं, फिर हम चार गुना जो टॉपर हैं उनको चिन्हित करेंगे, ये देखेंगे टॉप फोर कौन है, उनको लिए उनको ही हम अगले स्क्रीनिंग टेस्ट पे बुलाएंगे, जो अभी तक का प्रावधान है।
ग्रुप डी के लिए कब ये सीईटी की परीक्षाएं होने जा रही हैं?
ग्रुप डी की जो एनटीए से हमारी बात हुई है और सरकार की बात हुई है, उन्होंने चार पाँच और दस ग्यारह मार्च अभी निश्चित की है। रिटर्न में अभी कुछ नहीं आया, वर्बली बात हुई है, तो वो चार पाँच मार्च और दस ग्यारह मार्च अभी निश्चित हुई है।
सीईटी की भविष्य में जो परीक्षाएं ग्रुप सी के लिए होंगी उसके लिए कितना गैप रखा जाएगा, कब तक दोबारा हो सकती हैं, क्या संभावनाएं हैं, क्योंकि ये यूथ जानना चाहता है।
मार्च में हम जो सीईटी की परीक्षाएं हैं, जो टेस्ट के पोस्ट के अगेंस्ट है, वो मार्च में शुरू करने जा रहे हैं। जैसा आज ही न्यूज़पेपर के माध्यम से पता चला कि दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं सत्ताईस फरवरी से लगभग छब्बीस मार्च तक होने जा रही हैं। तो हम ये शेड्यूल देखेंगे कि संडे और मंडे में भी क्या परीक्षाएं हो रही हैं वहाँ। अगर परीक्षाएं नहीं हो रही है तो संडे मंडे को लेके हम मार्च के फर्स्ट वीक में भी ये शुरू कर सकते हैं, वरना परीक्षाओं के बाद तुरंत बाद हम अपनी जो पोस्ट के अगेंस्ट हमारी परीक्षाएं हैं उसको शुरू करने जा रहे हैं।
अगले चरण की परीक्षाओं में क्या 25% हरियाणा से संबंधित जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूछे जाएंगे?
नहीं, ऐसा कोई प्रावधान अभी नहीं है, क्योंकि ये सीईटी में हम पूछ चुके हैं।
और हम जो अगला जो क्वेश्चन पेपर है वो सिलेबस आधारित करेंगे। जैसे कोई जेई सिविल के लिए परीक्षा देने आ रहा है तो हम लगभग 50 परसेंट से ऊपर उसको उसकी इंजीनियरिंग के बारे में पूछेंगे और 40 परसेंट हरियाणा जी के अवेयरनेस, बाकी सब 40 परसेंट या 30 परसेंट पूछेंगे। हम अभी जो अगली परीक्षाएँ हैं उनको जॉब ओरिएंटल करेंगे कि उसकी जॉब से संबंधित ही ज़्यादा क्वेश्चन उससे पूछे जाएं।
खत्री साहब, क्योंकि सोशल मीडिया पर आपको लोग बहुत फॉलो करते हैं, आपका इंटरव्यू का इंतजार करते हैं, जो सोशल मीडिया पर लोग जानना चाहते हैं कि जिन लोगों की सीईटी में कैटेगरी ही बदल दी गई, उन लोगों के लिए क्या प्रोविजन है?
नहीं, हमने दिया ना टाइम पंद्रह दिन का। अगर कोई इस तरह की त्रुटि है तो बच्चा जाके उसको दुरुस्त कर सकता है। हम सब चीज़ों को एक एक को बड़ा चेक करके नोट उससे बिल्कुल अच्छी तरह से चेक करके सब त्रुटियों को ठीक करेंगे अगर कोई कैटेगरी चेंज हुई है किसी की।
आगे आने वाली जो भर्तियां हैं उनमें क्या सब इंस्पेक्टर की पोस्टें भी निकाली जा रही हैं?
नहीं, अभी तक haryana police सब इंस्पेक्टर के हमारे पास कोई डिमांड नहीं है। पाँच हज़ार कांस्टेबल मेल कांस्टेबल और एक हज़ार फीमेल कांस्टेबल की डिमांड हमारे पास पुलिस विभाग की तरफ से आई है। एसआई की अभी तक कोई मांग नहीं है हमारे पास।
haryana police का जो मामला हाई कोर्ट में लंबित है या हाई कोर्ट में से कुछ ना कुछ डायरेक्शंस भी शायद आई हैं, उस मामले में क्या रुख रहेगा, कब तक उनकी ज्वाइनिंग हो सकती है?
फरवरी जनवरी शायद कोई डेट लगी हुई है और मुझे उम्मीद है कि वो इसी महीने में हमने परिपूर्ण डेट भी मांगी है, तो अगर वो जनवरी में नहीं होता तो फरवरी की जो निश्चित डेट है शायद हमारी बात से जो है कोर्ट कन्विंस होगी और बच्चों की प्रॉब्लम को भी उस नज़र नज़रअंदाज नहीं करेगी और उनको सोल्व करेगी कोर्ट, ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है, क्योंकि हमने पूरी योग्यता से और पारदर्शिता से भर्ती की है, ये बच्चे भी मान रहे हैं। स्टे का कारण कहीं न कहीं कोर्ट की कुछ बातें समझ में शायद नहीं आ रही हैं, वो हम समझाने के लिए कामयाब होंगे, हम कोर्ट को समझाने के लिए, और स्टे हटेगा।
जो सोशियो इकोनॉमी है उसको लेकर कहीं ना कहीं कोई विवाद रहता है, उस मामले में क्या आ, कोई जांच भी प्रशासनिक स्तर पर की जा रही है?
नहीं, वो जब फाइनल भर्ती हमारी हो जाती है और जब सिलेक्शन हो जाती है तब हम haryana police की जो सीआईडी विंग है उससे जांच कराते हैं कि जो बच्चे ने नॉन जॉब के, फादरलेस के, विधवा के ये नंबर क्लेम किए हैं, क्या उसने ठीक किए हैं या गलत किए हैं, वो हम सिलेक्शन के बाद करते हैं।
एक समान योग्यता रखने वाले व्यक्तियों के लिए क्या जो ये एक ही ग्रुप बनाया जा सकता है?
जैसे हमने बताया कि बयालीस हज़ार पोस्टें हमारे पास अभी तक आई हैं, हमने इसके लिए अभी बावन ग्रुप बना, बनाए हैं, जो एक समान योग्यता के पद हैं उनका एक ग्रुप होगा और बच्चे से प्रेफरेंस मांगी जाएगी कि आप कौन से डिपार्टमेंट में और कौन सी पोस्ट पे जाना चाहते हैं। ये प्रॉब्लम हमको सिर्फ जो सिंपल ग्रेजुएट या सिंपल प्लस टू क्वालिफिकेशन के लोग हैं वहाँ थोड़ी सी ये दिक्कत है, वरना हमने टेक्निकल पोस्टों ये कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि जो टेक्निकल पोस्ट है वो उसकी एक निश्चित योग्यता निर्धारित है, डिप्लोमा या डिग्री।
इसी तरह से अगर देखा जाए तो ये चर्चाएँ कि टेन प्लस टू वालों के लिए जो ग्रुप है वो दस से बारह ग्रुप बनाए गए हैं।
हाँ, इस तरह के बनाए हैं कि अगर किसी का प्लस टू में साइंस ज़रूरी है या कॉमर्स ज़रूरी है या उसको मेडिकल नॉन मेडिकल ज़रूरी है, तो इस तरह के ग्रुप बनाए हैं। अगर किसी में क्वालिफिकेशन किसी भी स्ट्रीम से प्लस टू या किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन है, उसके कॉमन हमने ग्रुप बनाए हैं।
आईटीआई इंस्ट्रक्टर की पेंडिंग जो रिजल्ट्स हैं वो कब तक आने की संभावना है?
इस पे हम आज से ही काम शुरू करने जा रहे हैं और ये जो रिजल्ट डिले हुए हैं इसका कारण ये था कि जो हमारे प्रोग्रामर या ऑपरेटर थे, कंप्यूटर ऑपरेटर, वो कई पिछले कई दिन से, लगभग दस दिन से एनटीए के ऑफिस दिल्ली में व्यस्त थे और हम इस पे जो हमारी बारह तेरह कैटेगरी बारह बटा उन्नीस जो आईटीआई की है उस पे आज से ही हम प्रोसेस शुरू करने जा रहे हैं।
अगर मैं एक और सवाल लेना चाहूँ कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन टोटल कितने लोगों ने कराई थी, अगर आपको आंकड़ा याद हो?
ग्यारह लाख बाईस हजार।
तो अगर अब ये माना जाए कि ये भर्तियाँ मार्च अप्रैल में प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, जिनके अब बच्चे पास हुए हैं, तो इनको कब तक अगर रिजल्ट आ जाएंगे आगे और कब तक ये सुनिश्चित माना जाए कि इन बच्चों को रोजगार मिल जाएगा?
सितंबर अक्टूबर तक हम प्रयास करेंगे कि सारी भर्ती हो जाए और सितंबर अक्टूबर में अगला जो सीईटी है 2023 का, उसका आयोजन किया जाए।
खत्री साहब, बड़ा सीधा सवाल लेना चाहूँगा कि हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग कहीं ना कहीं उंगली उठती रहती है कार्य प्रणाली को लेकिन लेकर, लेकिन देखा है कि आप का मोबाइल नंबर स्टूडेंट्स के पास भी है, स्टूडेंट अगर कोई अभ्यर्थी जिनको कहा जाए वो कोई दिक्कत होती है वो कॉल भी करते हैं। ऐसी कुछ कॉल्स मैंने अभी देखी भी, आप बात कर रहे थे कि स्टूडेंट्स को आप किस तरह इंश्योर करना चाहेंगे कि उनके साथ कोई यहाँ जाती नहीं होगी, खिलवाड़ नहीं होगा?
बिल्कुल, हम व्हाट्सएप पे भी, कॉल पे भी सब बच्चों का समाधान करते हैं, जो यहाँ आते हैं उनको बताते हैं और बच्चे सौ परसेंट सेटिस्फाई होके जाते हैं कि कहीं ना कहीं मेरे लेवल पे या मेरे को कुछ गलत फहमी थी, वो उनकी जो त्रुटियां हैं, जो उनको प्रॉब्लम है, उनको सॉल्व करते हैं।
और ये तो सॉफ्टवेयर का काम है, कंप्यूटर का काम है, इसमें हम चाह कर भी किसी से भेदभाव अगर करना भी चाहें नहीं कर सकते, क्योंकि कंप्यूटर ही मेरिट को उठाता है, सॉफ्टवेयर ही सब कुछ कर रहा है, मैनुअल यहाँ कोई कुछ नहीं, पिक एंड चूज नहीं है, सिर्फ मेरिट है।
एक सवाल और लेना चाहूँगा, ये क्योंकि युवा वर्ग की ज़्यादातर चर्चा में देखा जाता है, जो डिस्कशन होती है उनमें आता है कि जो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग है उन्होंने ये जिस तरह से सीईटी लिया, इस तरह की परीक्षाएं लेकर भर्ती प्रक्रिया को जटिल कर दिया गया, कॉम्प्लिकेटेड किया गया है।
नहीं, ये जटिल नहीं है, ये सरकार की बहुत ही गेम चेंजर प्लान है कि हमारा बार 10 से 12 लाख लोगों का पेपर लेते थे, अब हमारे पास शॉर्ट लिस्टेड लोग हैं और एक मेरिटोरियस बच्चे हैं कि वो ही परीक्षा देंगे अगली, तो इससे तो काम आसान हो गया है, बल्कि ना कि इससे हार्ड हुआ है। वो बच्चे को प्रक्रिया हार्ड लग रही होगी कि कई चरणों से उसको गुजरना पड़ता है, पर ये जो है मेरिट को प्राथमिकता देगी ये जो पत्ती है। और बार बार जो लाखों लोगों का एग्जाम लेना पड़ता था HSSC को और सरकार को इंतजाम करने पड़ते थे, उससे छुटकारा मिलेगा। लिमिटेड काउंट ही अगली परीक्षा के लिए आएगा, तो ये तो सरल हो गई और परीक्षा।
2023 ऐसा वर्ष है जो 2024 मिशन इलेक्शंस का है, उसको भी लेकर फोकस रहेगा। तो कुल कितनी भर्तियां 31 दिसंबर 2023 तक आपको उम्मीद है कि आपके यहाँ आपकी कलम से हो जाएंगी?
हमने जो है वित्त वर्ष जो है नया वित्त वर्ष है वो 31 मार्च 2024 को टारगेट लिया है और हमारे आयोग का पूरा प्रयास है और सरकार के सहायता से कि लगभग HSSC जो है हमारा जो कमीशन है वो पैंसठ हजार दो प्रदेश के युवा हैं उनको पैंसठ हजार लोगों को नौकरी देने का काम करेगा विभिन्न पोस्टों पे। हमारा टारगेट 31 मार्च 2024 है, ना कि इकतीस दिसंबर 2023।
धन्यवाद। तो ये है भोपाल।